नमस्कार दोस्तों, क्रिप्टो मार्केट की जो इस समय ओपन ट्रेड है उस पे करीब हजार करोड़ रुपए का जो है दाव लगा हुआ है, हजार करोड़ रुपए से ज्यादा का दाव लगा हुआ है, जो अगले 24 से 48 घंटे के अंदर एक तरफा करवट लेगा, या तो बुल्स जीतेंगे या बेयर जीतेंगे। तो इस वॉलेटिलिटी का फायदा आप कैसे उठा सकते हैं, कौन सी वो खबरें हैं जो इस वॉलेटिलिटी को प्रभावित करने वाली हैं आज रात को और कल रात को, वो आपके लिए जानना बहुत जरूरी है। Satoshi Stacker India में आपका स्वागत है दोस्तों। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अभी के अभी, क्योंकि आपको समय से पहले प्रिपरेशन की तैयारी जो है केवल इस चैनल पर मिलती है और लॉन्ग टर्म में कैसे पैसा बनाना है। उससे पहले शॉर्ट टर्म में आपके लिए पचास डॉलर जीतने का ये जो है आखिरी मौका है दोस्तों। केवल कल तक के लिए ये जो कॉन्टेस्ट हमने चलाया था, ये जो OKX ने स्पेशल हमारी कम्युनिटी के लिए पचास डॉलर का इनाम रखा था, वो कल खत्म हो रहा है। करना आपको क्या है, तीन सौ डॉलर का टॉपअप करना है, पचास डॉलर और, और केवल दस डॉलर का ट्रेड करना है। पचास डॉलर जो है सत्ताईस से अट्ठाईस तारीख को आपके अकाउंट में दोबारा से आ जाएंगे और ये खत्म हो रहा है अगले अड़तालीस घंटे में, जैसे मैंने कहा। तो आप इसको सिर्फ आपको बीस हज़ार रुपये डालने हैं और उसमें से कोई करीब सात सौ आठ सौ रुपये का ट्रेड करना है और जो है चार हज़ार रुपये आपके अकाउंट में वापस आ जाएंगे। और हाँ, आज रात को मैं इसके लिए दूसरी वीडियो भी बनाने वाला हूँ जिसमें आपको पूरी ट्रेनिंग दूंगा कि OKX पे कैसे अकाउंट बनाते हैं, कैसे ट्रेडिंग करते हैं और OKX के क्या फायदे हैं, क्यों ये जो एक्सचेंज है जिस तरह से बाईनैंस है और ये बाकी एक्सचेंजेस थोड़ी सी ट्रस्टवर्दी हैं, भारतीय एक्सचेंजेस का इतना ज़्यादा भरोसा नहीं है। और आप लोगों ने भी हमें पोल में ये बताया था कि आप लोग भी ज़्यादा भारतीय एक्सचेंजेस को ट्रस्ट नहीं करते हो। खैर, बात करते हैं बिटकॉइन के प्राइस ट्रेंड के बारे में। बिटकॉइन का प्राइस ट्रेंड थोड़ा सा अपवर्ड ट्रैजेक्टरी फिर से पकड़ लिया है, तो इसका मतलब जो हमने आशंका लगाई थी कि बीस हज़ार डॉलर की जो रेंज है वो ये हाल ही का बॉटम होगा, वो चीज़ जो है सार्थक सिद्ध हो रही है। अगली रेजिस्टेंस हमारे पास डेफिनेटली बाईस हज़ार दो सौ की है, वहां तक प्राइस जाना चाहिए। कल जैसे मैंने कहा कल तक वॉलेटिलिटी रहेगी, पर अल्टीमेट जो अल्टीमेट एंड गेम है वो है पच्चीस हज़ार की। अगर हम देखें यहाँ पे एक तरह से डब्ल्यू पैटर्न भी बन सकता है अगर हमें बाईस हज़ार से रिजेक्शन मिली और हम दोबारा से प्राइस टेस्ट करके गए। खैर, ये सभी अटकलें जो है, ये सभी टेक्निकल चीज़ें निरर्थक हैं। सार्थक चीज़ क्या है कि ये सबको मार्केट में कौन से फैक्टर्स ड्राइव कर रहे हैं। जैसे मैं आपको लगातार बताता आ रहा हूं, इस समय जो है <clears throat> जेरोम पावल जो है, यानी कि जो फेड के चेयरमैन हैं, उनके हर एक शब्द जो है वो मार्केट बहुत गौर से सुनती है। <clears throat> अब उनकी जो है एक प्रेस कॉन्फ्रेंस है फ्राइडे, फ्राइडे को यूएस में। अब उसके अंदर जो है उनकी टोन क्या रहने वाली है, वो डविश रहेंगे या हॉकिश रहेंगे, यानी कि वो कहेंगे कि भैया मैं पचहत्तर बेसिस के रेट भी हाई कर सकता हूँ, यानी कि जीरो पॉइंट सेवन फाइव के, तो मार्केट डर जाएगी, मार्केट क्रैश होगी। अगर उन्होंने कहा नहीं, enough is enough, already US का बैंक रेट ढाई परसेंट का है, मैं अगली बार केवल आधा परसेंट हाइक करूंगा उन्नीस सितंबर को, तो मार्केट सेलिब्रेट करेगी। अब यहाँ पर मार्केट में बहुत कुछ दाव पे लगा। अगर आप देखें शॉर्ट्स की तरफ तो पचास हजार बिटकॉइन जो है शॉर्ट्स पे लगे हुए हैं। अब अगर मैं आपको सामान्य भाषा में बताऊं तो अगर कल रात की जो क्लोजिंग है, फ्राइडे रात की क्लोजिंग जो है वो बीस हजार से इक्कीस हजार डॉलर के बीच में हुई तो बियर्स एक सौ चालीस मिलियन डॉलर जीत जाएंगे।
अगर, है ना, यानी कि अगर प्राइस इस रेंज में रहा जो अभी प्राइस चल रहा है, तो बियर जो है जिन्होंने शॉर्ट लगाया है उनको टोटल 140 मिलियन यानी कि 1000 करोड़ रुपए का फायदा होगा। अगर प्राइस थोड़ा सा बढ़ता है और 21,000 से 22,000 के बीच में रहता है तो बियर्स को फिर भी, शॉर्ट लगाने वालों को फिर भी कुल मिला के 800 करोड़ का मुनाफा होगा। और यहां से अगर प्राइस थोड़ा सा और बढ़ जाता है 22,000 से 24,000 तो कोई किसी को फायदा नहीं होगा। और पर यहां पर इंटरेस्टिंग चीज क्या है, अगर 24,000 से 25,000 का प्राइस चला जाता है या उससे भी ऊपर गया तो बुल्स जो है जिन्होंने कॉल ऑप्शंस ले रखी हैं वो कम से कम 1000 करोड़ का मुनाफा कमाएंगे। तो क्या बुल्स के लिए ये मोटिवेशन है कि प्राइस को थोड़ा सा बढ़ाया जाए? खैर बुल्स इस समय ये रिस्क नहीं लेंगे क्योंकि अगर फेड की जो टोन है यानी कि वो जेरोम पॉवेल की टोन अगर नेगेटिव रही, रेट हाइक्स की तरफ रही, तो फिर वो उनको ज़्यादा नुकसान भी हो सकता है, तो इसलिए बुल्स ज़्यादा मैनिपुलेट नहीं करेंगे, बट हमें दोनों तरफ ध्यान रखना है। खैर लॉन्ग टर्म हॉडलर्स के लिए एक बहुत अच्छी खबर है, ये चार्ट ध्यान से समझिएगा। जो ऑरेंज चीज़ें आप देख रहे हैं, ऑरेंज जो माउंटेन्स है, वो बेसिकली कितने लोगों को इस समय लॉस हो रहा है, इस समय कितने लोग लॉस में हैं, सिंपल भाषा में बताया, और जो ब्लैक लाइन है वो बिटकॉइन का प्राइस है। तो अगर आप हिस्टोरिकली देखें 2014 से जब जब बिटकॉइन का प्राइस बॉटम करता है तब तब ज्यादा से ज्यादा लोग लॉस में जाते हैं। अब आप कहेंगे इसमें क्या रॉकेट साइंस है, सामान्य सी बात है, राइट। अगर आप पास्ट में भी देखें तो जब बिटकॉइन का प्राइस ऑल टाइम हाई पे गया था 2017 में, तो उसमें किसी भी को भी लॉस नहीं हो रहा था, ऑलमोस्ट ये ऑरेंज माउंटेन गायब ही हो गई, यानी कि not even single person was at loss. 2018-19 में प्राइस नीचे गिरा, काफी सारे लोग लॉस में चलने लगे। वो लॉस में जाने वाले लोगों का काउंट देखिए, जो पहाड़ की हाइट है, कोविड में तो सबसे ज्यादा हाईएस्ट लेवल पे चला गया, highest number of people were at loss for those few days. आज अगर आप देखें वो जो माउंटेन है, number of people at loss is also approaching towards the highest ever level. अब इसका मतलब क्या है, जो चीज सबसे ऊपर जाती है वो नीचे तो आती नहीं दोस्तों, ये तो सृष्टि का नियम है। तो यहां पर ये पहाड़ जो है वो अपनी पीक पर पहुंच रहे हैं, इससे भी एक फायदा हो सकता है। दूसरा एक और चार्ट जो लॉन्ग टर्म की तरफ दर्शाता है कि एक जरूर बुल रैली आने वाली है, वो है एमवीआरवी चार्ट। एमवीआरवी क्या होता है? Market value to realised value. Simple चीज है, मार्केट वैल्यू यानी कि आज की डेट में बिटकॉइन की मार्केट कैप क्या है, मान लीजिए 600 बिलियन है, है ना। और रियलाइज्ड कैप क्या है? रियलाइज्ड कैप मतलब कि जिन लोगों ने रियलाइज कर लिया है प्रॉफिट, यानी प्रॉफिट बुक कर लिया, उसकी कैप है ना। आज तक मान लो कि दो सौ बिलियन डॉलर के, के मार्केट कैप बुक हो चुकी है, प्रॉफिट बुक हो चुके हैं, तो उसको अगर डिवाइड करें तो उसकी जो रेशो है वो भी एक अच्छा ट्रेंड दर्शाती है, यानी कि ज्यादा से ज्यादा market cap to realised ratio cap कम होगी तो यानी हम मार्केट के बॉटम की तरफ हैं, ज्यादा होगी तो यानी कि मार्केट कैप जो है, क्योंकि वो जो न्यूमरेटर है ऊपर की तरफ होता है वो ओवर ब्लोटेड है, मार्केट में करेक्शन आने वाली है। तो यहां पर मैं आपको अब चार्ट दिखाऊंगा कि एमवीआरवी का जो चार्ट है वो हमें क्या इंडिकेशन दिखा रहा है, क्या हम बॉटम पे पहुंच गए। अगर आप चार्ट देखें तो सीधा सीधा आपको लगेगा अरे हम तो ऑलमोस्ट बॉटम पे ही हैं। जून 14 को बॉटम था, उसके बाद से हम ज्यादा ऊपर नहीं आए, लगातार ये ट्रेंड ऊपर नीचे जाता ही जा रहा है, यानी कि मार्केट वैल्यू जो है वो रियलाइज्ड वैल्यू के नजदीक आती जा रही है। स्पष्ट सी बात है। अब यहां पर जो मूविंग एवरेज बनाने वाले हैं उनकी वो मूविंग एवरेज भी निकालते हैं, तो जब जब मूविंग एवरेज के क्रॉस बनते हैं तब तक एक जो है डायरेक्शन चेंज होती है। तो इस समय जो as we speak right now MVRV का एक क्रॉस बन रहा है, जो कि टिपिकली एक बुलिश सिग्नल है लॉन्ग टर्म के लिए, तो ये भी एक लॉन्ग टर्म सिग्नल हो गया।
खैर अब समराइज कर देता हूं आपके लिए क्या है। बिटकॉइन का प्राइस सदमे में है इस समय, क्योंकि कल पावल की अनाउंसमेंट आने वाली है। अगर रेट हाइक आता है ज़्यादा से ज़्यादा तो प्राइस जो है नीचे जाएगा। अगर उन्होंने कहा नहीं हम लोग बहुत रेट हाइक कर चुके हैं, दोस्तों मैं आपको किस दिन और थ्योरी बताऊंगा, मैं भी सेकंड वीडियो में बताऊंगा, जरूर देखना। थ्योरी ये है कि फेड जो है साढ़े तीन परसेंट से ज़्यादा रेट हाइक कर ही नहीं सकता, टोटल यूएस डिफॉल्ट कर जाएगा, अमेरिका कंगाल हो जाएगा। मैं आपको सेकंड वीडियो में आज, आज की वीडियो में शाम को बताता हूं, प्लीज जरूर देखिएगा कि क्यों यूएस जो है रेट हाइक इससे ज्यादा नहीं कर सकता है। ज्यादा से ज्यादा पचहत्तर, पचास बेसिस पॉइंट का एक और पच्चीस बेसिस पॉइंट का एक, यानी कि पॉइंट सेवन फाइव का टोटल हाइक आएगा। और बैंक रेट जो है अभी जो ढाई से दो पचहत्तर पे है वो साढ़े तीन तक जाएगा। इसके ऊपर किया तो अमेरिकी सरकार डिफॉल्ट करेगी, आपको बताता हूं क्यों। और इसीलिए स्टॉक मार्केट अगर आप देखें एस एंड पी फाइव हंड्रेड, वो भी एक तरह से दिशा निर्देश दे रही है कि वो वापसी कर रही है ना, जो उसमें करेक्शन आई थी और वो वापसी कर रही है। जैसे मैंने आपको कल परसों की वीडियो में भी बताता आ रहा हूं कि ये जो सेक्शन है ना पूरा, ये जो एरिया है ये बियर मार्केट रैली का एरिया है, प्राइस इससे नीचे नहीं जाना चाहिए। और काफी सारे विशेषज्ञ भी कह रहे हैं कि एस एंड पी फाइव हंड्रेड का भी बॉटम यही था, छत्तीस सौ जो था वो था। तो आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई। काफी सारा ज्ञान था इस वीडियो में। याद दिला दूं आपको, OKX पे आप सीधा सीधा चार हज़ार रुपये जीत सकते हैं, पचास डॉलर का इनाम। आपको केवल बीस पच्चीस हज़ार रुपये डालने हैं, निकालने हैं, और वो इनाम जो है आपको छब्बीस सत्ताईस तारीख को मिल जाएगा। उस बारे में डिटेल्ड वीडियो हम अभी बनाने जा रहे हैं इसके तुरंत बाद, तो उसको जरूर देखिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। और लगे हाथ गिव अवे सवाल भी पूछ लेते हैं, जिसमें कॉमेंट करके आप पचास डॉलर अतिरिक्त अपने अकाउंट में प्राप्त कर सकते हैं। वो गिव अवे सवाल सिंपल ये है, आपके हिसाब से श्रीमान पावल जो है वो क्या कल जो हिंट देंगे वो 50 बेसिस पॉइंट के देंगे, 75 बेसिस पॉइंट के देंगे? मैं चाहता हूं दोस्तों ताकि मेरे को आपको मेरी वीडियो देखने की जरूरत ना पड़े, आप खुद न्यूज़ पढ़ें, आप समझें कि अगर अनाउंसमेंट बुरी आई है तो इसका क्या प्रभाव है मेरे पोर्टफोलियो पे, अच्छी आई है तो क्या प्रभाव है। आप सजग रहें, सुदृढ़ रहें और आप किसी पे डिपेंडेंट ना रहें। पूरी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।